भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
Prime TV के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मयूरी श्रीवास्तव। आज हम आपको अपने विशेष कार्यक्रम में बताएंगे कि इस बार की छोटी दिवाली और धनतेरस किस तरह से खास रहने वाली है। साथ ही जानेंगे पूजन विधि क्या है, किस तरह से पूजन करें, धनतेरस पर क्या खरीदें जिससे लाभ मिले। इस तरह की तमाम तरह की बात हम करेंगे अपने इस खास कार्यक्रम में। आज हमारे साथ पंडित राम जी मिश्र मौजूद हैं। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका prime TV में।
आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दीपावली पंच पर्व को लेकर के आती है। पद्मानने पद्म विपद्म पत्रे पद्मप्रिये पद्मदलायताक्षी विश्वप्रिये विष्णु मनोनुकूले तत्पाद पद्मम मयि सन्निधत्स्व। ये कार्तिक मास पूरा भगवान विष्णु का ही है। पूरे कार्तिक मास में पर्व ही पर्व हैं और ये पंच पर्व लेकर के दीपावली आती है, जो पूरे वर्ष में सबसे बड़ा त्योहार दीपावली और धनतेरस का है। धनतेरस बड़ा पर्व इसलिए भी है क्योंकि धन्वंतरी जी मंगल कलश लेकर के, अमृत कलश लेकर के समुद्र मंथन के समुद्र मंथन से कलश लेकर के प्रकट हुए और जो कि वैद्य गुरु भी कहे गए हैं। हमारे दीपावली आने के दो दिन पहले धनतेरस का पर्व पड़ता है। धनतेरस में ही भगवान विष्णु लक्ष्मी गणेश की पूजा करने का विधान है। धनतेरस के ही दिन शास्त्रों के अनुसार जिस दिन धन्वंतरी जी कलश लेकर के निकले और उसी दिन सभी घरों में हर एक देवताओं ने अपने अपने घर में मंगल कलश की स्थापना की, लक्ष्मी गणेश की स्थापना की और उसी दिन से ये पंच पर्व भी प्रारंभ हो जाता है। जे जो दर्शक prime TV के माध्यम से देख रहे हैं, हम सभी से कहना चाहेंगे कि धनतेरस का दिन बहुत ही उत्तम दिन माना जाता है। आज के दिन वाहन खरीदना और गहने लोग खरीदते हैं, अन्य कई नए वस्त्र या अपने अपने घर में बर्तन खरीदने का विधान है। तो ऐसा क्यों है? क्यों हम लोग बर्तन खरीदते हैं या नई चीज़ें खरीद करके अपने घर में लाते हैं? क्योंकि धन्वंतरी जी जब कलश लेकर के समुद्र से उत्पन्न हुए तो ऐसी मान्यता है कि आज के दिन कोई भी वस्तु अपने घर में लाने से, खरीद करके, वो भी पूजा पाठ संबंधी अपने घर में लाने से हमारे पूरा जीवन मंगलमय हमारे घर में रहेगा, सदैव धन धान से हमारा घर घर परिपूर्ण रहेगा। इसी बात को लेकर के हम लोग अपने अपने घरों में नई वस्तुएं ला करके रखते हैं या उस दिन जो चीज़ ले लेते हैं, ऐसी मान्यता है कि वो हमेशा के लिए हमारे लिए लाभकर होती है। इसीलिए और वैसे धन धनतेरस के दिन लक्ष्मी गणेश को भी खरीद के अपने घर में लाना चाहिए। लक्ष्मी गणेश को ला करके और उसी दिन अपने घर में स्थापना करनी चाहिए, क्योंकि धनतेरस से ही ये पंच पर्व प्रारंभ हो जाता है। इसे जो भक्त उसी दिन गणेश लक्ष्मी की स्थापना कर लेते हैं वो बहुत उत्तम माना गया है। धनतेरस के दिन लक्ष्मी गणेश कुबेर इत्यादि की स्थापना होती है। उसी दिन नई वस्तु ला करके अपने घर में रखी जाती है और उसी दिन से ये व्रत प्रारंभ हो जाता है। दूसरे दिन छोटी दिवाली होती है। धनतेरस के दिन छोटी दिवाली का महत्व है। उस दिन ऐसी भी कथा है कि भगवान विष्णु ने बलि बावन अवतार रख करके बलि के पास आए थे और तीन पग पृथ्वी उन्होंने उनसे मांग ली थी। तो भगवान विष्णु ने उनको वरदान दिया था कि जो छोटी दिवाली के दिन दीपक जलाएंगे उनके घर में कभी धन की कमी नहीं होगी। इसलिए छोटी दिवाली के रूप से नाम से वो प्रचलित है। छोटी दिवाली के दिन चाहिए कि घी के पांच दीपक जलाने चाहिए अपने घर में, खजाने में, भगवान के स्थान पर और तुलसी माता के पास। और अगर व्यापारी वर्ग है तो वो अपने व्यापार अपने प्रतिष्ठान में एक दीपक घी का जलावें। उसी की छोटी दिवाली के नाम से वो फेमस है। छोटी दिवाली दूसरे दिन है।
पंडित जी, सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को बताएं कि इस बार का धनतेरस किस तरह से खास होने वाला है और कैसा सहयोग बन रहा है।
खास होने वाला इसलिए भी है क्योंकि धनतेरस ऐसा कई वर्षों बाद ऐसा संजोग बन रहा है कि ये पंच पर्व बहुत ही दिनों बाद ऐसा संजोग आ रहा है कि बहुत ही उत्तम होने वाला है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा तिथियां घट बढ़ गई हैं, जिससे लोगों में बड़ा मतभेद है कि ये धनतेरस किस दिन है और छोटी दिवाली किस दिन है, दीपावली किस दिन है। इस बार थोड़ा तिथियों का आगे पीछे हो जाना सबके लिए मतभेद की स्थिति पैदा कर रहा है। इससे शनिवार को बाईस तारीख को महावीर पंचांग के अनुसार बाईस तारीख को धनतेरस का पर्व मनाया जाएगा और तेईस तारीख को छोटी दीपावली का पर्व होगा। चौबीस तारीख को बड़ी दिवाली, जिस दिन पूरे भारत में जो प्रचलित है, वो चौबीस तारीख को होगी और बाईस तारीख को ही धनतेरस का पर्व सभी जगह मनाया जाएगा।
पंडित जी, धनतेरस पर लोग पूजा कैसे करें कि उनको ज्यादा से ज्यादा लाभ मिले?
धनतेरस पे ही सभी लोग अपने अपने घर में वहाँ से बाजार से जो भी उनको खरीद के लाना है, जैसे लक्ष्मी गणेश की प्रतिमा है या जो बर्तन है भगवान के लिए पूजा पाठ के लिए, क्योंकि ये जो पर्व है ये माँ लक्ष्मी से जुड़ा हुआ पर्व है। माँ लक्ष्मी का आगमन होने का संकेत है। माँ लक्ष्मी माता के रूप में, जैसे जन्म देने वाली माता का हम लोग दूध पीते हैं, उनके ऋणी रहते हैं और अपने आप को सदैव माता जी का आ, मानते हैं कि हमारे लिए माता जी ने बहुत किया। इसी प्रकार जो लक्ष्मी जी हैं वो माँ हैं, तो उनको माँ के रूप में जब हम अपने घर में बुलाते हैं, उनका पूजन करते हैं, तो सारी व्यवस्था अच्छी हम लोग चाहते हैं कि जितना अच्छा सा हम घर सफाई करेंगे, जितना अच्छा सा हम लोग धनतेरस से ही जितना अच्छी व्यवस्था करेंगे, उतना ही देवताओं का आगमन हमारे घर में अच्छे से होगा और वर्ष भर हमारे घर में धन धान की कमी नहीं रहेगी और माँ लक्ष्मी प्रसन्न होंगी, क्योंकि लक्ष्मी माता के रूप में है और माता के रूप में लक्ष्मी जी का आगमन धनतेरस से ही हर घर में हो जाता है। इससे धनतेरस का पर्व मुख्य माना गया है।
जी पंडित जी, जो धनतेरस में लोग सोने चांदी खरीदते हैं, इसका क्या महत्व माना जाता है?
उसी दिन जी धनतेरस के दिन सोने चांदी खरीदने का विशेष महत्व इसलिए भी है क्योंकि धन्वंतरी जी जो कलश लेकर के निकले, जितने भी रत्न हैं ये सभी समुद्र से ही उत्पन्न हुए हैं और जो समुद्र से सभी रत्न, स्वर्ण, आभूषण सभी उत्पन्न हुए हैं, तो ऐसी मान्यता है कि उस दिन कुछ स्वर्ण या चांदी या रत्न खरीदने से या पात्र खरीदने से हमारे घर में धन धान की वृद्धि होगी और देवी देवताओं से प्रसन्न होंगे। इस को लेकर के हम लोग शुभ रत्न या सोने चांदी का आभूषण अपने घर में खरीदते हैं कि जो सदैव हमारे घर में वो बने रहेंगे।
जी पंडित जी, धनतेरस पर लोग तमाम तरह की चीजें खरीदते हैं, सोने चांदी चम्मच प्लेट सब कुछ खरीदते हैं, तो लोगों को क्या खरीदना चाहिए जिससे उनको लाभ मिले?
धनतेरस के दिन लक्ष्मी गणेश की प्रतिमा खरीदनी चाहिए और उन्हीं से जुड़ी सामग्री खरीदनी चाहिए। और जो लोग वाहन वगैरह खरीदना चाहते हैं, क्योंकि इस बार शुक्रस्त भी है, कुछ राशियों के लिए धनतेरस ये शुक्रस्त का प्रभाव नहीं पड़ता है, इसलिए वाहन खरीद सकते हैं। नहीं तो शुक्रस्त अभी बीस नवंबर तक है, इसलिए वाहन वगैरह अपने पंडित से सलाह लेकर के ही खरीदें कि उनके लिए शुभ रहेगा कि नहीं रहेगा। और धनतेरस के दिन ऐसी मान्यता है कि हम कोई भी वस्तु जो भी हमारे स्थायी हमारे घर में रखने वाली है, पात्र है, रत्न है, वाहन है, या जो भी हमारे घर में ज़मीन का लोग रजिस्ट्री कराते हैं, इस तरह जो भी आप वस्तु उस दिन खरीदना चाहते हो वो सभी मंगलकारी रहती है। धनतेरस का ऐसा पर्व होता है, ऐसी मान्यता है कि उस दिन समुद्र से लेकर के धन्वंतरी जी कलश उत्पन्न हुए, तो जो भी हमारे घर में आज के दिन वस्तु आ जाएगी वो हमारे घर में बहुत ही महत्वपूर्ण होगी और हम हमेशा के लिए हमारे घर में रुकेगी। इसलिए उस दिन वस्तु हम खरीद करके अपने घर में लाते हैं।
पंडित जी, जो धनतेरस पर लोग झाड़ू खरीदते हैं, इसका क्या महत्व है?
झाड़ू खरीदने का भी विशेष महत्व है, क्योंकि झाड़ू साफ सुथरा करने का कारक माना गया है, तो इसलिए झाड़ू से ही हमारे घर की सफाई हो पाती है और उसको शुभ भी मानते हैं पूजा पाठ में भी, क्योंकि बिना झाड़ू के कोई भी कार्य घर के जो साफ सुथरा वो नहीं हो सकते हैं, इसलिए उनको भी पूजा में कुछ मान्यता है कि उनको रखते हैं।
जी पंडित जी, अभी तक आपने धनतेरस के बारे में बताया, अब हम बात करेंगे छोटी दिवाली के बारे में। तो छोटी दिवाली का महत्व क्या है?
छोटी दीपावली का विशेष महत्व है। छोटी ऐसी मान्यता है कि छोटी दिवाली का जो पर्व है, इस दिन रा, राजा बलि को भगवान विष्णु ने बा, बावन अवतार धारण करके उनसे तीन पग भूमि नाप ली थी। तो राजा बलि ने हाथ जोड़ करके भगवान से प्रार्थना की, तो भगवान ने उनकी प्रार्थना को, उनकी विनती को स्वीकार करके कहा कि आज के दिन जो अपने दरवाजे पर दीपक जलाएंगे उनके घर में सदैव लक्ष्मी का वास रहेगा और सदैव वो दुखी नहीं रहेंगे, दरिद्र नहीं रहेंगे। इसी का पर्व छोटी दीपावली माना गया है। तो आज के दिन छोटी दिवाली के दिन भी पांच दीपक अपने घर में जलाना चाहिए, जो घी के होने चाहिए। अपने जहाँ पर भगवान का स्थान है और जिस स्थान पर धन इत्यादि रखते हैं, तुलसी माता के पास और लाकर जहाँ पर है या व्यापारी वर्ग अपने प्रतिष्ठान में एक दीपक घी का आज के दिन रखेंगे, क्योंकि छोटी दिवाली का भी विशेष महत्व है। उस दिन हनुमान जी का भी जन्म हुआ था सायंकाल मेष लग्न में, इसीलिए आज के दिन हनुमान जी का दर्शन पूजन भी विशेष महत्व रखता है छोटी दिवाली के दिन।
जी।
इससे हनुमान जी का सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, जिससे हनुमान जी सभी कलयुग में चिरंजीवी हैं और राहु केतु शनि इत्यादि सभी ग्रहों को शांत करने वाले हैं। इससे हनुमान चालीसा का आज के दिन पाठ करना चाहिए, हनुमान जी का जितना हो सके पूजन करना चाहिए। सायंकाल मेष लग्न में हनुमान जी का जन्म माना गया है शास्त्रों के अनुसार, तो इसलिए हनुमान जी का पूजन करने का भी आज के दिन विशेष महत्व है।
तो पंडित जी, इस बार की छोटी दिवाली किस तरह से खास मानी जा रही है और किस तरह का सहयोग बन रहा है?
छोटी दिवाली का जो बहुत अच्छा संयोग है, क्योंकि दीपावली सदैव दो दिन मनाई गई है, छोटी दिवाली बड़ी दिवाली। आज के दिन पूजा हनुमान जी का पूजन करने से और बड़ी दीपावली की ही तरह, क्योंकि ये पंच पर्व में ये भी आज का भी दिन माना गया है, इससे छोटी दिवाली का भी उतना ही महत्व है जितना बड़ी दिवाली का है। आज के दिन पूजन करने से और हनुमान जी का पूजन करने से, दीपक जलाने से लोगों के सदैव घर में धन धान्य की वृद्धि होती रहती है।
पंडित जी, छोटी दिवाली के दिन लोग गणेश लक्ष्मी की पूजा करते हैं, इसका क्या महत्व माना जाता है छोटी दिवाली के दिन?
छोटी दिवाली के दिन धनतेरस से लेकर के धनतेरस को माता जी की स्थापना हो जाती है, गणेश लक्ष्मी की स्थापना धनतेरस को हो जाती है और धनतेरस के बाद छोटी दिवाली को फिर उनका हम पूजन करते हैं और उसके बाद बड़ी दिवाली को भी पूजन करते हैं। इससे तीन दिन लगातार माँ गणेश लक्ष्मी जी का पूजन अपने घर में किया जाना चाहिए।
prime tv के माध्यम से हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे?
prime TV के माध्यम से आप सभी दर्शकों को धनतेरस और छोटी दिवाली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। और prime TV के माध्यम से ये भी कहना चाहेंगे कि आप सभी लोग बड़े उत्साह के साथ इस पर्व को मनावें, क्योंकि ये पर्व प्रतिवर्ष पूरे विश्व में बड़े धूमधाम के साथ मनाया जाता है।
और छोटे से छोटा एक बर्तन वाले, मिट्टी के बर्तन वाले से लेकर के बड़े व्यापारी तक इन दिनों में बहुत बड़ा लाभ प्राप्त करते हैं। और माता जी की ऐसी कृपा होती है, लक्ष्मी जी की, कि सभी के घर में खुशहाली होती है, क्योंकि यही एक ऐसा पर्व है जिसमें लक्ष्मी की कृपा हर घर पे पड़ती है और होती है। इसलिए ये पर्व छोटे से छोटे, बड़े से बड़े सभी को बड़े धूमधाम से मनाना चाहिए। धन कम है या अधिक है तब भी, क्योंकि लक्ष्मी जी का प्रादुर्भाव होने वाला होता है आज ही के दिन लक्ष्मी जी। और लक्ष्मी कौन है? लक्ष्मी माँ है। इससे माँ का पूजन सभी को बड़े ही विधि विधान से अपने घर में आवाहन करना चाहिए। धनतेरस को कुछ भी शुभ चीज अपने घर में अवश्य लानी चाहिए, जिससे सदैव पूरे वर्ष भर आपके घर में सदैव मंगल होता रहे। कुछ राशियां बिगड़ने वाली होती हैं, क्योंकि सूर्य नीच राशि पर वर्तमान समय में होते हैं। कुछ ग्रहों का उतार चढ़ाव भी इस बीच में होता है। इससे सभी को सावधानी के साथ, क्योंकि दीपावली में अधिकतर आप सभी ने देखा होगा कि बुखार आना, कोई ना कोई छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी घटनाएं होने की संभावना आसपास में रहती है। इसलिए इनको बड़ी सावधानी से इन पर्वों को मनाना चाहिए। किसी भी प्रकार की थोड़ी सी भी गलती होने पर उसका प्रायश्चित करना पड़ता है। इसलिए प्रयास करें कि इसको पर्व को जल्दबाजी में या किसी भी प्रकार से क्रोध में न मनावें। आपस में प्रेम और सौहार्द का ये पर्व है, इससे ही बड़े ही प्रेम पूर्वक आप सभी इस पर्व को मनाएं, एंजॉय करें।
धन्यवाद पंडित जी तमाम जानकारियों के लिए। तो ये थे आचार्य राम जी मिश्र जिन्होंने तमाम जानकारियां दी। आप सभी दर्शकों को धनतेरस और छोटी दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।